हेलो एवरीवन, ये ह्यूमिलिएशन। हाँ हाँ इतनी हम्बल है बट इसे फिर मतलब ये इतनी ऊँची है, इतने ऊँचे पद पर है, फिर भी इसे इग्नोर करा गया। एग्जैक्टली आए, हमने शातंग को हमारा प्लान नहीं बताया। मैं सोच रही हूँ दूसरी साइड पर चीज़ें कैसे चल रही होगी। वो बच्चा होने होपफुली वो हर्ट नहीं होगा उससे जो मेरे और जियो के बीच में हुआ है। क्या कुछ है मुझे बताने के लिए? हम्म, मैं हर एफर्ट ट्राई करूँगा ताकि गैंग तुम तुम्हारे पास वापस आ सके। गाया सिंस तुमने हैंगफुजो के साथ ब्रेकअप कर लिया है तो मैं अब तुम दोनों के बीच में कोई चेंजेस नहीं देखना चाहता। मैं भूलना मत, तुमने मुझे मुझे प्रॉमिस करा है। हम्म शातंग होंगफुजो अलाउ नहीं करेगा कि तुम टैंक को इतना ईजिली लेकर जा पाओ। इससे ये वो चीज़ नहीं है जिसे तुम अपना कंसर्न दिखाना चाहिए। सबसे पहले इलेक्शन पे ध्यान दो। ये शायद कुछ जानता होगा। अगर तुमने होंगफुजियो के साथ कुछ किया तो मैं क्वाइट कर दूंगी कैंपेन। गाया, तुमने झूठ बोला। कौन सा लाई और उन्हें रिपीटेड भी करा। मैं शैतान के साथ नहीं रह सकती और जो न्यू बेबी है ना वो मेरे अंदर बढ़ रहा है। मौसी, तुम जानते हो मुझे क्या चाहिए? मैं जो चाहती हूँ अपने ब्लोवेट के साथ रहना चाहती हूँ। हाँ, मैंने झूठ बोला तुमसे और मैं मानती भी हूँ, बट मैं उससे प्यार करती हूँ। जो लास्ट चीज़ मैं करना चाहती हूँ ना वो उसे छोड़ना चाहती हूँ और मैं नहीं चाहती कि मेरा चाइल्ड एक कोल्ड फैमिली में रहे जैसे कि हम रहते थे। बट तुमने मेरे साथ क्या करा? तुमने कभी दूसरों की फीलिंग्स के बारे में केयर नहीं करी। तुम्हें क्या सोचते हो कि तुम मेरे लाइफ पे कंट्रोल कर सकते हो? मेरे भाई, तुम मुझे बता रहे हो कि तुम ही हो जो तुम मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करता है, तो मैंने तुम पे भरोसा करा हर एक वर्ड पे जो तुमने कहा। बाद में मैं एक आदमी से मिली और मैं इससे बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड थी। मैं उसके साथ डेट करी बट मैंने उसे मिस कर दिया हमारे मिशन की वजह से। फिर से मैं उसे दोबारा मिली, हमने पूरी रात भर डांस करा। ये बहुत ही खुशनुमा रात थी मेरी लाइफ की। और फिर मुझे पता चला कि उसके पास एक स्टेटस है जिसके पास मैं कभी पहुंच नहीं पाऊंगी। मैं इतनी कंफ्यूज थी जब तो मैं तुमसे मदद के लिए पूछना चाहती थी, बट तुमने मेरे साथ क्या करा? तुम मुझे मर्डर के पास लेकर गए। तुमने उस तेरह लोगों की फैमिली में उस घर को आग लगा दी। वो ओल्ड या फिर बच्चे, उन्हें भी बख्शा नहीं गया। सिर्फ इसकी वजह से उस आदमी ने तुम्हें धोखा दिया। तुमने कहा था ये वो प्राइज़ है तुम्हें धोखा देने का। क्या तुम जानते हो मैंने तुमसे ये सब कितने सालों से क्यों छुपाया? क्योंकि मैं डर गई थी।
मुझ, मैं डर कर गई थी कि तुम भी मेरे साथ और मेरे बच्चे के साथ किसी दिन सेम करोगे। मैं मौत से नहीं डरती, बट मैं तुम्हारे अगेंस्ट चीज़ें नहीं करना चाहती थी क्योंकि तुम मेरे भाई हो, मेरी इकलौती फैमिली इस दुनिया में। मैं नहीं चाहती कि हम दुश्मन बने। मैं एक इलेक्शन कंटिन्यू कर सकती हूँ, बट इसके बाद सब ख़त्म हो जाएगा। मेरे लाइफ के अंदर दखलंदाजी मत करो, ना ही मेरे बिलोवेड आदमी और ना ही मेरे बच्चों को आज से हर्ट करो। गाया, मुझे अब गायन बोलो इस मोमेंट से। सर, मैं ठीक हूँ। तो वो मुझे इन सालों अवॉइड कर रही थी क्योंकि वो मुझसे डर रही थी। यार मोक्षी की ऐसा नहीं लग रहा कि आर्थर इसे थोड़ा मतलब अब और बूढ़ा करते हुए इसे ड्रॉ कर रहा है। सर, तुम सब सोचते हो कि मैं एक आउटक्रस्ट हूँ। वेल मेरे को जवाब दो। हाँ थोड़ा सा। आई I mean mean, कभी कभार ये एक बुरी चीज़ नहीं है। तुम सिर्फ सब चीज़ अपने अपने तक ही रखते हो तो गाया ईज़िली तुम्हें गलत समझ सकती है। सर मैं जानता हूँ जानता हूँ कि आप गाया के बारे में सोच रहे हो, बट अगर वो इसे फील नहीं करेगी तो आपके एफर्ट्स कुछ भी नहीं है। बैंक्वेट हॉल में मम्मी शोतैंग जो यहाँ पे कुछ है जो मैं तुम्हारे साथ बात करना चाहती हूँ। बोलो। मैंने प्रॉमिस करा था मोक्षी को कि मैं ये कम इलेक्शन लड़ूंगी, उसने ये अरेंज करा, बट मैंने उस पर अभी एक फेवर करा है। अगर यही एक रास्ता है सिचुएशन बदलने का, क्योंकि मैं चाहती हूँ तुम्हारे साथ एक एक फेयर पोजीशन पे खड़ा होना। कर बस करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मेरी बेस्ट गॉर्जियस ब्राइड इस दुनिया में। कल सवेरे मैं मोम को कॉल करूँगा और उनसे बोलूँगा कि हमारी मदद करें एक वेडिंग अरेंज करने के लिए। क्या वो एग्री करेंगे? चिंता मत करो, पब्लिक ओपिनियन है ना तुम्हारे बारे में आ, आजकल वो पॉजिटिव हो चुके हैं। एक्चुअली वो ना तुम्हारे बारे में ज़्यादा चिंता कर रहे तुम्हारे अगेंस्ट से। और भूलो मत कि तुम्हारे पास अभी लिटिल होस्टेज है तुम्हारे साथ। वो एग्री करेंगे अगर ये रॉयल फैमिली की वजह से होगा फिर भी। <laughs> मैंने तुम्हें इन दिनों नहीं देखा और तुम और शेमलेस होते जा रहे हो। अपने बच्चे को एक होस्टेज की तरह रखोगे? हाँ वेल मैं और शेमलेस हो सकता हूँ। हम्म, थोड़ा संभल के। हम्म, इतना संभल के ठीक है ना? हम्म, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखो, मैं पब्लिक को एक्सप्लेन करूँगा कल जो भी हो। ऑल्सो कुछ बेस्ट माइंड्स कंट्री से लेकर आना। मुझे एक टैंक चाहिए, थिक टैंक चाहिए। ये वो किस लिए आए? मैं गाय की मदद करूँगा भागने के लिए। हम्म वहाँ कौन है? हम्म, हाँ गायन। असैसिन तुम्हें किसने भेजा? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को असैसिनेट करने की? जो हाँ। ओ तेरी की। उसकी गन लो। हम्म। होली शिट बूम संभल के। गायन। आह, गायन। गन लोड। बैंग। संभल के। सर, क्या आप ठीक है? मैं ठीक हूँ। गायन, तुम कैसा फील कर रही हो? मैं ठीक हूँ, ये बस थोड़ी सी चौक है। Thanks will. हम्म क्या तुम क्रेजी थी? तुमने मेरे लिए एक बुलेट ली। क्या होता अगर तुम्हें चोट लगती? क्या तुम्हें याद नहीं है तुम प्रेग्नेंट हो? चिंता मत करो, मैं इतनी ईजिली हर्ट नहीं होंगी। मैं अच्छे से ट्रेन करा है, फिर भी नहीं, मैं तुम्हें हर्ट होते हुए नहीं दे सकता। ये सिर्फ मुझे और बुरा फील करवाएगा ये देखते हुए। मैं सिर्फ ये कहना चाहता था, मॉम अभी बहुत कूल थी। <laughs> ये कब जग गया? अपनी लाइफ को रिस्क मत करना। तुम्हारे पास मैं हूँ, शातांग, और वो अभी वो बच्चा जो भी पैदा नहीं हुआ। हम्म, मैं तुम्हें प्रॉमिस करती हूँ। विल जाओ और उस बंदे को चेक करो। ओके। ये होटल है जिसमें गाय ने चेकिंग करा है, इसका मतलब है कि मैं उनका टारगेट नहीं हो सकता। मैं बिलीव नहीं कर सकती एक रेगुलर असैसिन मोक्षी की नज़रों से निकल कर आ सकता है। ऐसा लगता है चीज़ें सिंपल नहीं है। क्या ये जान ये किस इंसान ने करा होगा? अगले दिन ड्यूक ट्रेसा, क्या आप प्लीज़ अपने वर्ड को एक्सप्लेन करना माइंड करेंगे? अब मैं अनाउंस कर रहा हूँ कि गायन और मैं एक महीने के अंदर बहुत बड़ी शादी रखेंगे। जब पैलेस ने अनाउंस करा था कि वो आपकी इंगेजमेंट बंद कर रहे हो, क्या आप दोनों वापस एक साथ आ गए? आप कल मिस गायन के साथ बैंक्वेट छोड़ के गए थे, क्या ये सिग्नल था एडवांस में आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए? क्या पैलेस एग्री करता है आपके डिसीजन के साथ? मैंने सुना था कि मिस गान प्रिपेयर कर रही है कि वो कंट्री एफ में इलेक्शन लड़ेंगी। क्या पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी है आप दोनों की? कल मैंने एक असैसिनेशन से मिला था। एक असैसिनेशन? जब जब मेरे ऊपर बंदूक तानी गई, गोली चलाई गई, तो गायन मेरे सामने खड़ी हो गई बिना किसी हेजिटेशन के मुझे बचाने के लिए। उसने उसकी सेफ्टी के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। मैं जानता हूँ कि उसके पास कुछ ऐसा पास्ट है जिसे हम बता नहीं सकते, बट मैं ये अवेयर मैं जानता हूँ कि वो मुझसे प्यार करती है, उससे खुद से ज़्यादा। मैंने अपनी मन की आवाज़ सुनी। मैंने अपनी मन की आवाज़ सुनी और मैं उसी औरत से शादी करूँगा जो मेरे प्यार के काबिल होगी इस लाइफ में। तेरी की होंगफू जो ये अभी भी उस औरत से शादी करना चाहता है। डैम it, क्या मैंने तुमसे बोला नहीं था कि किसी को भेजो गायन को मारने के लिए? तो उन्होंने होंगफू जो पे अटैक क्यों करा? मैंने उस लोगों के साथ कॉन्टैक्ट खो चुका हूँ जिन्हें मैंने वहाँ भेजा था, शायद उन्हें पकड़ लिया गया। ये किसी के काबिल नहीं है, सारे के सारे गधे हैं। मैं होना अलाउ नहीं करूँगी। मैं कभी भी होंगफू जी को उससे शादी करने नहीं दूँगी। बट हम इस समय फेल हो चुके हैं और मैं गैस करता हूँ कि होंगफू जियो इस समय वैसा बैठा नहीं रहेगा। गोयन और होंगफू जियो वापस एक साथ है। अगर वो उनके स्टेटस का करे फ्यूचर किंग के फैन के फियांसे के साथ तो उसका जो स्टेटस है ना वो और वैल्यूबल हो चुका है। इसका मतलब है कि अब वो और कॉम्पिटिटिव बन रही है। जितना वो स्ट्रॉन्गर होगी उतना ही वो एनी को डराएगी और वो और मैं मुझे सिर्फ जीतना होगा बिना अपनी उंगली उठाए। जी मैं ये कभी मेरे पे आया नहीं कि वो हमारी शादी ऐसे अनाउंस करेगा। मैंने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि तुमने हम सबको पागल बनाया, बट अगर यहाँ पे एक ऐसा आदमी जो मेरे लिए ऐसा कुछ करेगा, मैं भी उसे प्रोटेक्ट करूँगी जैसे कि हमारी गॉयन ने करा। हम्म ये मोक्षी है यहाँ पे। मिस्टर मिस्टर मोक्षी, आपका यहाँ कैसे आना हुआ? हम्म, जाओ और मार्कस स्मिथ और एनी पे नज़र रखो और मुझे नोटिफाई करना अगर वो कोई भी मूव करते हैं तो। समझ गई। मोक्षी इतना शांत क्यों है? आई होप कि ये तूफान से पहले की शांति ना हो। एक पब्लिक कंट्री एक कंट्री में पब्लिक ने यूज़ कर रहे थे गॉयन के आइडेंटिटी पे प्रोटेस्ट करना। अब अब कनेक्ट करते हैं एक कंट्री को और देखते हैं कि रॉयल फैमिली और जो कॉमनर्स हैं कैसे इस न्यूज़ पे रिएक्ट करते हैं। मैंने कनेक्ट कराया डॉक्टर विलियम को, ये जो मशीन है उन्होंने मुझे दी है, इसे ले लीजिए जब ये वार्म है। हम्म, वो आपके लिए स्पेशलिस्ट अरेंज करेंगे सारे एरियाज में, कुछ दिनों में आपका ऑपरेशन है ना किसी भी समय स्टार्ट हो सकता है। जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना पहले वाले प्रेसिडेंट के असैसिनेशन की मीडिया को दे दो अभी, हाँ इसी समय, और हमारे बेस्ट गनमैन को यहाँ लेकर आओ। यही सब। एनी यान, अगर तुम ये सब सह पाओगे तो मुझे मेरी उंगली उठा हिलानी भी नहीं पड़ेगी, बट अगर तुम एनी को नहीं हरा पाती तो मैं तुम्हें मेरे रास्ते में मदद करूँगा। मैं तुम्हें जीतता हुआ देखना चाहता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। इम्पीरियल होटल। ड्यूक टेरासा, ये महारानी महाराज हैं। डैड, क्या तुमने मेरे बारे में सोचा, तुम्हारे फादर के बारे में और या फिर इस कंट्री के बारे में एक सेकंड के लिए भी? ऐसी चीज़ें कर रहे हो, इतना रिक्वेस्ट बन रहे हो, क्या यही सब मैंने तुम्हें सिखाया है? योंग, उससे पूछो क्यों, उस पर चिल्लाना बंद करो। क्यों? इसकी वजह से, क्योंकि मैंने इस पर कुछ ज़्यादा दया करी। अब क्या तुम मुझे एक मिनट, तुम्हारे पास एक मिनट और मुझे अच्छा रीज़न दो। डैड, युआन प्रेग्नेंट है। युआन, तुम तो बहुत ज़्यादा ऐसे करा यार, मैंने ऑलरेडी अच्छे से सोच लिया था। शैतान, हम्म, तुम्हारे ग्रैंडमा ने तुम्हें बहुत मिस करा है, उसे कॉल करो। ओके ग्रैंडमा, ये मैं हूँ, नर्वस मत हो इसके बारे में, हम उन्हें दिखा देंगे कि तुम इसके लिए क्वालिफाइड हो। ओके हम्म, यहाँ कौन है? आओ और खुद ही चेक करो। हेलेन, मिस गैन, मैंने आपके लिए बहुत सारे असिस्टेंट्स और काउंसलर्स आपके लिए सिलेक्ट करे हैं। जैसे कि डॉक्टर ने बोला था, वो सारे बहुत कैपेबल हैं और अब से वो आपको एडवाइस और सर्व करेंगे चौबीसों घंटे और वो आपके पब्लिक यूनियन को मदद करेंगे ताकि आप ये इलेक्शन जीतने में आपकी मदद पड़ पाए। ये दुनिया मर्डर मर्डर एक मर्डर इतना हॉरिबल इंसान हमारे प्रेजेंट कैसे हो सकता है? ये जो वर्ल्ड है ना, अब चेंज होने वाला है। मिस कैन मिस कैन जो रॉयल पैलेस है ना, एक कंट्री का वो फ़र्स्ट है कि वो पब्लिक रिस्पॉन्स करे। अब वो बड़ा हो चुका है, उसे उसके बिहेवियर से अवेयर होना चाहिए और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कि उसे क्या करना है। ये एक्यूज़ है कि आप उत्तरी की, ये तो मैं बोलना भी नहीं चाहती। उन पे उन पे एक दावा लगाया गया है कि वो अपने अडोप्टिव चाइल्ड के साथ सेक्स एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। ये ट्रू फेस है असैसिनेटेड प्रेसिडेंट रिवेल्स के, वो एक किलर थी या हीरो थी? वो एक डर्टी बास्टर्ड था। ये कैसे हो सकता है? श्योर जी, ये कैसे हो सकता है? मुझे बताओ। मैम, मैंने मार्कस स्मिथ से क्यों नहीं सुना? एनी ने कुछ पार्टिकुलर एक्सपेक्ट नहीं करा था उसके कुछ पब्लिकली इसी पब्लिसिटी वर्क के अलावा। मैं एक्सपेक्ट नहीं करा था कि वो इस समय इतनी शांत होगी। मुझे उसे अंडरस्टिमेट नहीं करना चाहता। ड्यूक ऐसा कहा है? उन्हें वापस पैलेस बुला लिया गया है। अच्छा है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस है, कुछ ही दिनों में आ रही है। ड्यूक टेरेसा उसे अटेंड करेंगे और मैं एक रास्ता ढूंढ लूँगी उनके साथ प्राइवेट में मिलने का। बट न्यूज़ से जज करते हुए जो रॉयल पैलेस है ना, ऐसा नहीं लग रहा कि वो गायन और ड्यूक के रिलेशनशिप में कुछ भी अपोज कर रहे हैं या मना कर रहे हैं। इसीलिए मुझे अपॉर्चुनिटी लेनी होगी और होंगफू के साथ एक प्रोग्रेस करनी होगी। सर क्वेश्चन है ना, वो यहाँ आपको देखने के आई है, वो कह रही है कि उसके पास कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो आपको पास दिखाने हैं, वो एयरपोर्ट कंस्ट्रक्शन के बारे में है। मैं वापस आया हूँ, वो इतनी इम्पेशेंट है। हाँ, उसे लिविंग रूम में इंतज़ार करवाओ। यस सर। बैंग। एक्सक्यूज़ मी, आपको इस समय डिस्टर्ब करने के लिए क्या गलत समय है आपके लिए? हम्म, ये ठीक है, प्लीज़ काम की बात करिए मिस साकी। यहाँ पे वो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैंने आपको पहले मेंशन करा था, मैं आपको ये दिखाती हूँ, बट मैं श्योर नहीं हूँ कि कौन से इम्पोर्टेंट है और कौन सा नहीं। यहाँ पे देखिए, ये वाला सेक्शन और ये वाला पार्ट, हम्म, आदमी सारे सेम होते हैं। मैं बिलीव नहीं करती कि कोई सा आदमी ऐसी जो ब्यूटी खुद उसको उसके ऊपर फेंक रही है वो रिजेक्ट कर देगा। पंद्रह मिनट बाद एक्सक्यूज़ मी, क्या मैं बाथरूम यूज़ कर सकती हूँ? ऑफ कोर्स, आपकी लेफ़्ट की तरफ। थैंक्स. उत्तरी की। हेलो एवरीवन, ये वाला ट्रांसलेशन था, हो आपको पसंद आएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, प्यार पे कमेंट करना ना भूलना। Thank you.